इंडियन मार्केट के अंदर बहुत सी डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज हैं। इंडिया के अंदर car manufacturers different different countries से आते हैं, like Korean, Japanese, German car manufacturers, Indian car manufacturers and different different car manufacturers different different countries से आते हैं। बट यहाँ पर जो कोरियन कार मैन्युफैक्चर है किया, उसने दो से तीन सालों के अंदर बहुत ज़्यादा इंडिया के अंदर वाइड एक्सपेंशन किया है। सेल्टॉस इनकी बिगेस्ट हिट रही है, सोनेट इनकी बिगेस्ट हिट रही है एंड अब यहाँ पर किया कारेंस को भी इनने सेवन सीटर सेगमेंट के अंदर लॉन्च कर दिया है, जो इनकी आने वाले टाइम पे बिगेस्ट हिट रहने वाली है। मतलब ये तीन गाड़ियाँ बिगेस्ट हिट रही हैं किया की। किया ने अभी तक सीएनजी वेरिएंट को अपनी गाड़ियों में ऑप्ट नहीं किया था, मतलब कि किया की कोई भी गाड़ी के अंदर सीएनजी वर्जन नहीं आता है। वहीं पर दूसरे कार मैन्युफैक्चरर सीएनजी अपनी गाड़ियों के अंदर देते हैं। अब यहाँ पर सीएनजी गाड़ी के अंदर कंपनी किया भी देने वाला है इंडियन मार्केट के कंज्यूमर्स को, क्योंकि हम अगर पेट्रोल प्राइजेस की बात करें तो petrol prices day by day increase ही हो रहे हैं, घटने का नाम नहीं ले रहे हैं। तो यहाँ पर इंडियन कंज्यूमर्स को एक ऑप्शन चाहिए जिसकी तरफ वो जा सकें, क्योंकि अभी ईवी व्हीकल्स बहुत ज़्यादा महंगे हैं, कॉस्टली हैं एंड उन पर भरोसा करना अभी कहीं ना कहीं अनस्टेबल रहेगा कि हम भरोसा नहीं कर सकते हैं, इतने ज़्यादा चार्जिंग स्टेशंस भी नहीं हैं। तो कहीं ना कहीं सीएनजी की तरफ जाना जो ऑप्शन है वो बहुत बढ़िया है एंड सीएनजी एक रिलायबल प्रोडक्ट भी है। तो यहाँ पर किया ने क्या किया है, अपनी सोनेट को ये किया कंपनी लेकर आने वाली है सीएनजी ऑप्शन के साथ में, जिसमें इनका वन लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल Engine आपको मिलेगा सीएनजी के साथ वर्क करता हुआ देखने को। किया ने इसको अभी ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया है कि Kia Sonet cng आने वाली है, बट यहाँ पर आंध्र प्रदेश के अंदर इसके टेस्ट म्यूल्स रन हो रहे हैं, जिसमें सीएनजी की बैजिंग आप क्लियरली देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर। एंड ये जो वेरिएंट है ये है जीटी लाइन वेरिएंट एंड इसके साथ में टीजीडीआई भी जुड़ा हुआ है, मतलब कि ये टर्बो चार्ज पेट्रोल Engine के साथ आपको सीएनजी version Kia Sonet के अंदर मिलने वाला है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। अगर हम पावर फिगर्स की बात करें तो वन लीटर के टर्बो Engine के साथ आपको 118 bhp and 172 newton metre का टॉर्क मिलता है। किया सोनेट के अंदर अगर सीएनजी में ये वर्जन आता है, ये Engine ऑप्शन देती है कंपनी, तो कहीं पर मार्जिनल ड्रॉप आपको देखने को मिलेगा पावर एंड टॉर्क में, क्योंकि सीएनजी का जो पावर रेशियो होता है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिफरेंस होता है, तो उसमें कहीं ना कहीं आपको थोड़ा बहुत पावर ड्रॉप देखने को मिलेगा, बट मार्जिनली इतना ड्रॉप देखने को नहीं मिलेगा। एंड वहीं पर बात करें गियर बॉक्स की, तो गाड़ी के अंदर आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स देखने को मिल जाएगा Kia Sonet cng के अंदर। तो ये कुछ है आज की वीडियो। We hope कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आप क्या सोचते हैं किया सोनेट के सीएनजी ऑप्शन के बारे में? Let me know in the comment section below. इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और हमें Instagram पे फॉलो करें Technical Bhopal ऑफिशियल। हम आपसे मिलेंगे एक और न्यू फ्रेश वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।